एक बार एक तपस्वी अपने शिष्यों को उपदेश दे रहे थे। उनका कहना था कि ईश्वर हर चीज में मौजूद है। संसार की प्रत्येक वस्तु में ईश्वर विद्यमान है। हमें उसका पालन करना चाहिए। एक दिन उनका एक शिष्य रास्ते से गुजर रहा था। अचानक एक हाथी सड़क पर पागलों की तरह दौड़ता हुआ दिखाई देता है और महावत चिल्लाया, रास्ते से हट जाओ। ऐसे समय शिष्य को अपने गुरुदेव की याद आई और याद आते ही वह सड़क पर खड़ा हो जाता है। ऐसे ही मेरे जैसे हाथियों में भगवान है, लेकिन आप किससे डरते हैं? वह सड़क के बीच में खड़ा है और महावत पागलों की तरह चिल्ला रहा था कि रास्ते से हट जाओ। यह देख हाथी ने उसे अपनी सूंड से मरोड़कर दूर फेंक दिया। उसे चोट लगती है। उसने सोचा, एक देवता दूसरे देवता को चोट पहुंचा सकता है। उसके सहपाठी उसे आश्रम ले आए। उसने फिर अपने गुरु से कहा, देखो हाथी ने मेरे साथ क्या किया है, लेकिन तुमने कहा था कि भगवान हर चीज में है। गुरुदेव ने कहा, हाँ, हाथी में भी है और उस महावत में भी। आप उसकी बात सुने बिना सड़क के बीच में क्यों खड़े हैं? तब शिष्य को अपनी गलती का एहसास हुआ। हमने क्या सीखा? किसी भी आधे अधूरे पाठ को आगे बढ़ाना बुद्धिमानी नहीं, बल्कि मूर्खता है।